माता रानी, ये सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है। ना मैंने मेहर की सच्चाई सबसे छुपाई होती और ना ये सब कुछ होता। अगर मेहर को पता चल जाए कि आसमा उसकी माँ है।
मेहर और आसमा का झगड़ा देखकर अरमान को लगा बुरा, अरमान ने दिया मेहर का साथ। भाई यहाँ पर दोबारा से जो मेहर और हानिया है उन दोनों का झगड़ा हो गया है और आसमा फिर समझा रही है कि तुम ऐसा मत करो मेहर, तुम्हें पता है ना कि तुम्हारी गलती है, हानिया की कोई गलती नहीं। लेकिन यहाँ पर मेहर सुनने को तैयार नहीं है।
तो मुझसे कभी नफरत ही नहीं करेगी। और अरमान भी आसमा को गलत समझता, जबकि वो तो उसे अपनी बेटी की तरह प्यार करती। माता रानी वो ना सबके लिए बिल्कुल एक जैसी है। मैंने उसके साथ कितना बुरा किया,
वो गुस्से में ना आसमा का हाथ काट लेती है और ये सब ना सारे घर वाले देख रहे होते हैं और घर वाले बोलते हैं तुम किस तरीके से बिहेव कर रही हो अपनी माँ से। और मेहर बोलती है मेरी कोई माँ वाँ नहीं है और मेरे सिर्फ डैडा है अरमान और मैं सिर्फ उन्हीं को अपना पापा मम्मी मानती हूँ, मैं इनको अपनी माँ नहीं मानती हूँ, ये तो भाई हानिया की माँ है।
लेकिन फिर भी मेरी हर परेशानी, हर जरूरत में वो मेरे साथ खड़ी रहती। आज भी उसने एक राजा के लिए आयुर्वेदिक हेल्थ ट्रीटमेंट का नंबर दिया जहाँ मुझे उसे लेके जाना। और मैं क्या कर रही हूँ? उसकी लाइफ से जुड़ी इतनी बड़ी सच्चाई मैं उससे छुपा रही हूँ।
और ये सब ना अरमान देख रहा होता है और यहाँ पर फिर अरमान मेहर को ले जाता है, उसको समझाता है। और फिर हम दूसरी तरफ देख रहे हैं कि भाई राजा की तबीयत बहुत खराब है। हमने देखा था ना एपिसोड में कि किस तरीके से यहाँ पर आलिया हॉस्पिटल लेके जाती है राजा को और उसको दवाई वगैरह कराती है। और यहाँ पर डॉक्टर्स बोलते हैं कि भाई राजा की ना दिन पर दिन तबीयत और
मुझे हिम्मत दो माता रानी कि मैं उसे अब सारी सच्चाई बता, मैं उसे ये बता सकूं कि मैं उसी की बेटी। मुझे हिम्मत दे। आज मैं उसे सब सच बता दूंगी और झूठ नहीं बोलूंगी।
खराब होती जाएगी, मतलब अच्छी होने की बजाय और खराब होती जाएगी। और ये सारी चीजें ना वो आसमा को बताती है। अब आसमा और आलिया ना बहुत ज्यादा परेशान है। यहाँ पर आसमा ने ना अरमान से झूठ भी बोल दिया है कि भाई राजा की तबीयत ठीक है। वो अरमान पूछता भी है कि भाई तुम क्या छुपा रही हो मुझसे बताओ, तो यहाँ पर वो बताती नहीं क्योंकि उसे लगता है कि भाई यहाँ पर घर वालों को पता लगेगी तो सारे लोग परेशान हो जाएंगे। तो आप बताइए मुझे, आपको Udaariyaan का एपिसोड कैसा लग रहा है और क्या आपको लगता है कि भाई इन सबके पीछे आलिया का हाथ है?